वेल्कम टू वी आप्टिमेस्टी आई होप आपसे बहुत अच्छे हैं तो दोस्तों इसमें हम लोग डियाई नंबर सेवन डिसकस करेंगे यहां मैं एक डियाई लेबल डियाई सेरीज चला रहा हूं तो इस डियाई सेरीज का यह सेवन्थ कोश्चन है किसि एक ने मुझे टेलिग्राम पर सेंड किया हुआथा ठीक है टेलीग्राम पर संड कराउए था ऑनको समझ में या रहा था उन्हें करिसी बीडियो दे तो अच्छा रहा है ना तो मुझे अच्छ लेगी तो मैंने सुचा एक कासले था था से लिगा है च्छरा कुलिए नहीं दो क्या है फालत लिखाव उपर एक लाइँ टैकर इन इन आ बैग ADS समझ में आ गया इतना हम लोग का कंडिशन यहां का हुआ था यह कुछ भी लगा लेता हूं मैं ठीक है अब देखो पहला कंडिशन क्या प्रॉबैविलिटी आफ गेटिंग वन ग्रीन एन वन ब्लू बॉल विडाउट रिप्लेस्मेंट इस फॉट्टी अपॉन एटी सेवन ठीक है मतलब कहह रहा है कि आपकी जो प्रॉबैविल्टी है एक ग्रीन बॉल की और एक ब्लू बॉल की लेने की और रिप्लेस्मेंट नहीं होना चाहिए तो वो कितना है इस फॉर्टी इस फॉन प्रॉबैविल्टी का सिंपल सा कॉंसेट होता ही है न कि अगर हम लोग एक ब्लू बॉल निकालते हैं मानलो एक ब्लू बॉल मैंने निकाला ठीक है एक ब्लू बॉल निकाला तो कहां से ङतले होंगा टोटल से लिक लोगा बी प्लस जी से ठीक है अब यहां बी वन लिखने की जरूरत नहीं है यहां भी लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि उसका मतलब वही होगा ना सेम ही होगा अब यह निकाला मैंने अब जब एक ब्लू निकाल दिया तो बचे बॉल्स कितने रहेंगे मालनों टोटल फोटी है अब एक बॉल इसमें से जब निकाल होगा तो बचे बॉल कितने हो जाएंगे 39 हो जाएंगे तो सेम आप नमबर्स था तो आपने इजली बता दिया सेम ऐसे अब जब ग्रीन बॉल में निकाल हो तो और लेडी मैंने बी प्लस जी से एक बॉल निकाल लिया है वो क हम लोग ने बी प्लस जी बॉल में से कितने बॉल निकाल लिया एक बॉल और कौन सा बॉल ग्रीन वाला तो माइनस वन कर दिया अब इसकी प्रवेल्टी जो कह रहा है वो कितनी कह रहा है 40 अपॉन 87 समझ किस लाइन का मतलब अब देखो यहां पर बी जी बीजी है ना तो इ 87 ठीक, 2 से इसको इसको कैंसल कर सकता हूँ मैं, सिंपल कर लूँगा मैं, नहीं भी कर तब ही कोई इस्यू नहीं होगा तो इसको मैं Erase कर दे रहा हूँ और यहांपर, आप समझ जा ना विडियो कर करके कर देखों, यहां 20 जो है यहां पर मैं लिख दे रहा हूँ अब तो अब solve अगर करोगे तो बहुत लंबा और बहुत ही लंदी हो जागा तो solve अब ऐसे नहीं करना है factorization ऐसे cases में देखने है तो factorization कहा देखोगी यह number जो देखो जैसे देख रहा है जैसे माल लोग कि number देता हूं है 20 देता हूं एक 19 देता हूं तो इस number को कैसा कहेंगे हम लोग consecutive numbers करेंगे मतलब एक के बाद एक आने वाला तो यहां पर आप अगर notice करोगे बी प्लस जी यहां भी है बी प्लस जी यहां पर रहे एक माइनस हो रहा मतलब अगर यह 19 होग यह 20 होगा समझाने के लिए बता रहा हूं होगा नहीं वेसे कि यह भी consecutive numbers जैसे यहां पर मैंने एक्जांपल के फर्म में समझाया था आपको समझ गई तो इसको हम लोग factorize करेंगे 87 के factorization क्या होता है 3 into 29 होता है ठीक है अब consecutive मतलब क्या होता 3 के बाद 20 रहें तो आता नहीं भाई साब 3 के बाद 4 आता है यह से बाद समझा देता हूं यह consecutive numbers आते हैं तो 3 इसका factorization क्या 3 into 29 हो गया 3 का अगर आप consecutive number 4 and 5 आएगा आप 29 है बिल्कुल possible नहीं है 29 का consecutive क्या आएगा 28 and 30 तो 3 के table किस में जाता है 30 में 28 में नहीं जाता है इसी वैसे condition खताम हो गई समझ गई इस बात को इसी को में erase करके अब यहां पर लिख रहा हूं ताकि आप लोगों को समझ में आए इसको मैं क्या लिख सकता हूं देखो 3 into 29 ता 3 into 10 मतलब 30 हो गया 30 into 29 अब यह 30 किस की वैली हो गई बी प्लस जी की और 29 किसी हो गई बी प्लस जी माइनस वन मतलब एक कम हो गया समझ गया तो इसी तरह से आपका यह बी की और जी की वैलू ऊपर के मिले के 20 and 30 because बी प्लस जी की वैली किसी थर्टी तो यह बी आंजी किया होंगे 20 and 30 तो बी आपकर क्या ग्रेटर था तो बी की वैलू कितनी हो गयी यहां से 20 होगी जी की वैलू कितनी हो गयी समझ गे इस बात को नहीं समझ में है तो फिर से रिपिल सक अगर देखना तो चलो अगले आपके दो तीन कोश्चन जो भी आए होए थे आपके SBI PO मेंस में बहुत ही आसान से है देखो यहाँ पर पूश किया रहा है अब हम लोग का बॉल्स मिल गया भी ब्लू बॉल्स कितने है ट्विट्टी है ग्रीन बॉल्स कितने है बैग एक्स की बात कर रहे है तेन बॉल्स है तो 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 कैंशल जागा छोड़ दे रहे है क्योंकि तो यहां भी दिख रहा है मेरे 30 इंटो 29 कैंसल 3 से करो 3 तरी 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 आसर आगा 3 अपॉन 29 यह वाला हम लोग यहां लिख लिए थे हैं यही पर मैं लिख दे रहा हूँ कि कि आगे जरुविक पढ़ सकती है आगे तो in which some blue balls इसमें भी क्या है कि कुछ blue balls है और कुछ green balls ठीक है लिख दिख दे हमने ठीक है अब अगे दर कंडिशन का है if the if a if a number of blue balls taken out मतलब taken out मतलब निकाला जा रहा है from y मतलब y से निकाला जा रहा है blue balls को ठीक है is 4 more than the green balls मतलब यह जो भी है आपका जो green ball मालो हम लोग निकालना है x तो blue ball कितना निकालने हम लोग x plus 4 इसको मैं निकालने के सिंबल को माइनस से यहां टेकन आउट लिखने से अच्छा है क्या लिग दियू मैं मैं माइनस लिग दियू मतलब इसको निकाल दिया गया ठीक है अभ यहां तक समझ में आ गया अब आगे क्या रहा है अब टोटल बॉल्स कितने हो जाएंगे अगर में टोटल निकालना चाहते हिन सब को मुझे अट करना पर एंगे यह समय में आ गया नहीं इसको मैं एरेस कर देना हुँ थाकि मुझे जगह में थोड़ा सा लिखने के लिए आप ठीक है अब देखो टोटल बॉल्स कितने हो जाएंगे मेरी यहाँ पर लिख दरहू है तकि समझ में आजए टोटल बॉल्स कितने हो जाएंगे बैग वाई में बैग वाई की बात कर रहा हुँ है ठीक है कितने हो जाएंगे ट्वेंटी प्लस थर्टी प्लस थर्टी प्लस थर्टी इसको में ब्रकेश लेजरा तकिस समझ में आया चिसे ठीक अब इसकी प्रविविल्टी के मिला हम लोग थरीन अपॉन अपॉन अब आगे देखो यहां पज़े भी सको कंडिशन करोगे के आएगा 10 प्लेस यहां 10 प्लस एक्स अब दूसरे में एक कम आगा 10 प्लस एक्स-1 मतल क्या हो जाएगा मेरा यह 13 अपॉन 123 समझ में आ गया यह चीज़ अब देखो इसको मैं हटा दे रहा हूं से ताकि समझना है यहां अब देखो इसको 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 सॉल भी कर सकते है और कि वो करने से अच्छा फैक्टराइशन एक में तो उसको सीखो यह मैंने अमर सर से सीख हुआ है बहुत ही मतलब अच्छा कॉंसेट है ठीक है अब यहां पर क्या लिख सकता हूं है 13 यह यह जो नीचे वाली नंबर है यह वहां 23 इसको फैक्टराइश करूंगा क्या मिलेगा मझे 3 इंटु क्या मिलेगा मेरा क्यूंकि यह 34 प्लस 2x 33 प्लस 2x मतलब यह consecutive नंबर है एक होगा 40 होगा एक होगा 42 होगा तो फोल्टी पॉसिबल ए तो रिक टेवल इसमें no to you cancel यह इसमें पॉसिबल ई य्युस कितने टाими 14 ताम तो मतलब 14 का मैंने पढ़ गा बूपर भी करना पदे गा मुझो नीचे भी करना पादगा तो मैं क्या करंगा यहां पर भी क्लिव करूंगा 14 का और नीचे भी 14 का मल्डिप्लाइ करूंगा तो इसको मैं थोड़ा अरेंजी फॉर्म में लिख दे रहा हूँ इसको यह रिएस करके ठीक है तक समझ में आजा है आखको ऊपर क्या लिखूंगा 13 यह कर सकते हैं, मतलब 10 प्लस x इकल क्या कर सकता हूँ, हम लोग पहली वाली बैक सिक लिए थे, और बॉल कितने निकल ले थे, आपने क्योशन आसन चाहेघ मॅलास ने काला ही था कितना यह था? से कॉशिशन था और सिंपल से कॉशिशन था है होफ़ली आप लोगों को समझ में आ गया होगा आगे देखता हूं कि कौन से डिया है आगे मैं पोशिच करूँगा एक आपका एक मैं थोला सजिस्ट कर रहा हूं कुछ इने आपको देखो आगे जो मैं लोगा आपके आपके है बहुत ही अच्छी है क्टेक्न जोँम की अपकी टेख जोन थो डSt आप लोगों को पता होगा अगर नहीं पता है तो इसका एल्लिमे मैंने बहुझ और आप लोगों को, टेक जोन से एक मैं आपको एक आपका हाई लेवल की डियाई लूँगा, जो कि बहुत अची रिया है, और उनके मॉक टेस्ट ही मैंने लिया हुगा है, नेक्स्ट वीडियो मैं यह चीज़ आपको समझाओंगा, ठीक है, कि किस तरह सैप कर सकते हैं, और टेक अचीज़ लोग एक महीने का ट्रैल लोग है, तो एक महीने का क्यूं लेना भाई, एक महीने में फायदा आपका कया है, जबकि मैंने बताया कि मॉक टेस्ट अच्छे हैं कि इससे अचा तीन रिपया लगा लगपग और एक साल बारह महीने के लिए लो, और भी बहुत सारी यह एक मेंने सीरीज मेने चलाया हुए तो इस सीरीज के यह आप मैं इसा ही कोशन ले रहा हूँ जिस पर आप प्रिपोर्ट कर रहे हो तकि आप लोगों का जो डाउट है वो खतम हो भाई या न कि यूँ आप लोग ऐसे करना वो मैंने दो वीडियो दिये हुए और भी वीडियो इस पर दूँगा ठीक है हर अपते में कोशिच करूँगा कि एक वीडियो ले क्या हूँ इस पर कोशिच करूँगा अगर नहीं ट करूँपत भीड़ कि एक वीडियो लेकि एक वीडियो वीडियो लेकि वीडियो ले कुपते है।